आज किस वीडियो में मैं आपको 20 टॉपिक ऐसे बताने वाला हूँ जिस पर अगर आप यूटुब चैनल बनाती हैं तो 2020 में वो बहुत जल्दी ग्रोग कर दियागा क्योंकि यहाँ पर अभी नए नए जितने भी चैनल बनने उन टॉपिक पर वो जल्दी ग्रोग कर रहे हैं और अच्छे खासे पैसे कमा रहे हैं अगर आप इस चैनल पर नए हैं मुझे पहली बार देख रहे हैं तो चैनलों को अभी सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दिजिए आप लोग वीडियो को लाइक करना भोल जाते हैं तो आप लोग से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दिजिए इस वीडिय बताओ जिस टॉपिक्स पे हम लोग 2020 में एक नया चैनल बनाए यानि कि अगर आपके मन में ऐसा आड़ा है कि मैं एक नया चैनल बनाओ उस पर काम करू तो यह टॉपिक के मदल से आपको यह चूज करने में आसानी हो जाएगा कि आपको किस चैनल पर काम करना है और यह जितन चैनल से बहुत अच्छे काते पैसे कमा लेते हैं जैसे कि मेरे भी एक अभी जो वीडियो देख रहे हैं यह टेक्निकल चैनल ही हो गया टेक्निकल चैनल के अंदर में भी बहुत सारी कैटेगरीज आ जाते हैं जैसे अन्बॉक्सिंग वीडियो का आ जाता है कोई एप्स का रिवीव आ जाता है किसी software का रिवीव आ जाता है तो यह सब categories इसके अंदर आते हैं लेकिन अगर आप technical channel बनाते हैं तो इससे भी आप अच्छे काते पैसे कमा सकते हैं दोस्तों दूसरा यहां पर मैं बात करो तो वह आ जाता है blog daily life का routine जैसे कि अभी आप देखते होंगे कि YouTube पे बहुत सारे bloggers हैं जो कि blog बनाते हैं blog में क्या होता है कि वह जहां जहां घूमते हैं वहां का explore करते हैं कि हां मैं यहां पर गुमा हूँ यहां पर यह चीज है और daily life में उनका routine क्या है कैसे उठते हैं कितने वज़े क्या करते हैं वो सब जानना लोगों को बहुत जरूरी होता है ताकि वो भी अपने daily life routine को जो ऐसो सही कर पाए तो आप अपने blog को भी दिखा सकते हैं आप गाओं में रहते हैं या सहर में रहते हैं तो वहां का जहां जहां का जो भी अच्छे अच्छे प्लेसेस हैं वहां के बारे में आप explore करके लोगों को YouTube पे बता सकते हैं जैसे कि बहुत बहुत बाहर के country वाले vloggers भी और अपने country के अब लोगर्स भी यह वीडियो बनाते हैं और YouTube पे डालते हैं और अच्छे पैसे कमाते हैं उसके बाद दोस्तों यहां पर तीसरा नमबर का बात करो तो वह आ जाता है खुद का टाइलेंट खुद का टाइलेंट क्या होता है कि हर एक आदमी में कुछ न कोई टाइलेंट होता है पर समझ नहीं पाता है कि आखिर यह मेरा अपने टाइलेंट है एक्जामपल में मैं आपको बता दू कि देख सकते हैं अभी यूट्व पे फोटो एडिटिंग को लेकर बहुत सारे चैनल्स है और सब मिलियंद में व्यू जाते हैं लाकों में सब्सक्राइबर्स हैं तो अगर आपको फोटो एडिटिंग आता है वीडियो एडिटिंग या कोई भी काम आता है, photographic आता है, photo click करना आता है, photo click करने का idea आप share कर सकते हैं, कि हाँ ऐसे photo click करेंगे तो इतने अच्छे से click होगा, जैसे कि बहुत सारे ऐसे channel ही YouTube पर, तो ऐसे भी channel आप बना सकते हैं, और अपने में खुद मैं talent देखिये, कि क्या चीज का talent है आप नहीं, सकते हैं निउस चैनल आपको पता है अभी बहुत करता है क्योंकि निउस चैनल एक ऐसा मतलब की चैनल हो जाता है जिस पर क्महीमीन होता है एक ज tribus ऐता एक ब्सक्ता मोत आदससे यह तो एक निवस आजाता है और निउस को जिटना जल्दी आप अपने channel में बता देंगे उतना जल्दी वो ग्रो कर जाता है और new channel में भी बहूत चीज़ आते हैं ऐसे नहीं है कि मतलब की इसिफ politics का ही न्यूज आजाता है न्यूज channel के अंदर है politics का चैनल politics का news डाल सकते हैं बॉलि वूड का News डाल सकते हैं जो भी यहां चैनल भी बहुत जल्दी अभी चलता है। और बहुत जल्दी ग्रू हो जाता है और इससे भी आप अच्छे कार से पैसे कमा सकते हैं। दोस्तो यहां पर पांचीवे नमबर का बात करो तो आप ता opinion channel, opinion channel में क्या होता नहीं कि यूट्उिब पे अगर आप चलाते होंगे, यूट्उ पे वीडियो देख रहे हैं तो आपको एक ये एक वीडियो ऐसा जरुर मिल जाता हो गए, जिसमें लोग अपने opinion बताते हैं कोई भी कांड होता है कोई भी न्यूज होता है उस पर opinion बता लेता कि website difference यहां ऐसा नहीं होना चाहिए था कोई movie आता है movie पर कोई कुछ भी होता है तो आपा opinion अपना बताता है कि हाँ यह movie ऐसा और आप public का भी जो इस opinion ले सकते हैं आसपास में जो भी होगा उनका opinion ले सकते हैं कि हाँ आपको इस पर क्या कहना है और उसको record करके अच्छे से edit करके आप channel पर डाल सकते हैं और वो भी channel बहुत जल्दी grow करता है दोस्तों यहाँ पर six number का बात करो तो वो आजाता है motivation channel आपको पता है motivation channel अभी YouTube पे बहुत चल रहा है बहुत मतलब कि नया open हो गया अगर अभी open करते होंगे YouTube पे तो बहुत सारे motivation channel अभी open हो गया है daily motivation का वीडियो ज़ालते हैं और उस पे अच्छे कासे व्यूज आते हैं पीच देना होता है बहुत सारे लोगों को बीच में वो भी देकर आप उससे भी अच्छे कासे पैसे कमा सकते हैं दोस्तों यहाँ पर सातवा नमबर के बात करो seven number के बात करो तो वो आ जाता है comedy channel एक ऐसा channel हो जाता है जो आपके हर वीडियो को चलाएगा तो चलाएगा मतल अगर कॉमेडी चैनल ऐसा है णा कि अगर आप वीडियो बना कर यूट्यूब पर नोर्मल वीडियो चे वाइरल नहीं होते हैं उससे ज़्यादा कॉमेडी के वीडियो वाइरल होते हैं तो आप कॉमेडी का चैनल भी बना सकते हैं comedy में भी बहुत सारी हो जाते हैं अगर आप अपने language में comedy video बनाएंगे न तो वो बहुत अच्छा रहेगा जैसे कि अगर आप बिहार से या कहीं से भी है अगर आपका language भोजपूरी है तो भोजपूरी में comedy बना सकते हैं बहुत viral होता है हिंदी में हैं तो हिंदी में बना सकते हैं तमील में हैं तो तमील में बना सकते हैं तो आप अपने language में अगर comedy videos बनाते हैं तो वो बहुत ज़्यादा चलता है और वो बहुत ज़्यादा पता है comedy videos अमित बढ़ाना बनाते हैं जो भी बनाते हैं उन सब का वार्ल हो जाता है और ट्रेंडिंग में वीडियो आ जाता है तो नए ने से स्टार्ट कीजिएगा तो आपका चैनल पे भी वीडियो जो है जो जल्दी से जल्दी वार्ल होने लगता है उसके बाद दोस्तों यहां पर आठवा नंबर के बात करो तो वह आ जाता है पब्लिक डियेक्शन चैनल आपको पता होगा पब्लिक डियेक्शन में सबसे पहले जो है न्यू चैनल वाले स्टार्ट किये थे कोई भी मूवी आता था तो उसका पब्लिक का डियेक्शन पूछते थे यहां यह मूवी पर क्या डियेक्शन है और क्या बोलना चाहते हैं तो ऐसे अब YouTube पे भी हो गया है बहुत ऐसे चैनल है जो पब्लीक का रियक्शन जाना चाहते हैं कुछ भी होता है पब्लीक के पास पहुंच जाते हैं और पूछते हैं कि इस पर आपको क्या करना है आपका रियक्शन क्या है तो ऐसे करके भी आप चैनल बन यह देखना है कि वो public को सवाल पता है या नहीं पता है तो ऐसे करके भी आप channel बना सकते हैं education पे बना सकते हैं अगर आप teacher है या अगर आपको English में speech करना आता है या आपको English आता है आप सोचने हैं कि लोगों को English सिखाएं YouTube पे तो English YouTube पे सिखा सकते हैं और वहां से भी आप channel क को मोनिटाइज करके YouTube चैनल के द्वारा आप अच्छे खासे पैसे कमा सकते हैं दोस्तों यहां पर दासवा नंबर पर बात करूँ 10 नंबर पर तो 10 नंबर पर आता है गेमिंग चैनल गेमिंग चैनल बहुत चल रहा है आपको पता होगा कड्या कारे नंबर आते हैं जितने भी और भी गेमर्स हैं वो सब जो है कि कोई नया गेम आता है उस पर वो लाइव स्ट्रीमिंग करते हैं उस पर जो है वो गेम चलाते हैं और YouTube पर अप्लोड करते हैं और लोगों को गेम इतना पसंद है देखें एक बात बताता हूँ हर लो तो आप अगर गेमिंग चैनल स्टार्ट करते हैं तो वह भी बहुत जल्दी वायरल होता है इस साल PUBG बहुत वायरल था नेक्ट साल कोई और गेम आ जागा वो वायरल होगा हर साल एक नए एक गेम ऐसा होता है जो जल्दी वायरल हो जाता है और उस पर आप लाइव स्ट्रीमिंग करके या उसका सिर्फ आप गेम खेल कर रिकॉर्ड कर ले और एडिट करके भी यूटूब पर डाल दीजिएगा विदाउट लाइव स्ट्रीमिंग तो वह भी बहुत चलता है तो आपका ये भी एक ऑफ्सन बहुत अच्छा यूटूब चैनल के लिए कि गेमिंग का चैनल आप एक बना लिए उसके बाद दोस्तों यहां पर 11 नमबर के बात करें तो वह आ जाता है चैलेंजिंग चैनल चैलेंज करने वाला चैनल यानि कि बहुत ऐसे वीडियो देख जैलेंजिंग कर सकते हैं और यूटूब के जरी भी पैसे कमा है तो ये वी पैसे कमा सकते हैं तो यहीर बहुत अच्छा यूटूब चैनल के लिए है यहां पर 12 नमबर पर बात करें तो आ रहाता है kids content बच्चों का content आपको पता है अभी के time में पहले क्या था कि गाउं में लोग बच्चे खेलते थे पर अभी का time क्या है कि बच्चे के हाथ में mobile phone चाहिए क्योंकि उन्हें देखना होता है काटून देखने होते हैं पोईम सुनने होते हैं जो भी ABCD जो भी पढ़ने होते हैं वो सब आप mobile पर पढ़ते हैं तो अभी क्या है ना कि बच्चे को content भी बना सकते हैं अब content कैसे बनाईएगा एक channel बना सकते हैं वहाँ पर आप जो है सो counting करके मतलगे मुझ से record करके माइक से ABCD या कुछ भी आप बना सकते हैं कार्टून बना सकते हैं पोईम लिख सकते हैं यह सब बनाकर आप YouTube पर upload कर सकते हैं और kids का content भी बहुत चलता है यहाँ पर अभी कम चलता है पर other country जो है उसमें बहुत जादे kids का content चला और आने वाले एक time में यहाँ पर अभी बहुत चले बहुत जल्दी grow करेगा तो यह अभी एक अच्छा तरीका है यह channel बनाने का kids content पर 13 नमबर पर बात करें तो यह भाई बहुत चल रहा है सायरी का channel सायरी का channel बनाने से दोस्तों फायदा क्या है ना TikTok पर बहुत viral होता है सायरी का channel और सायरी का channel वायरल इसलिए होता है क्योंकि लोग सायरी को स्टेटस में लगाना स्टोरी में लगाना मतलब पसंद करते हैं तो YouTube पे अगर आभी बना लेते हैं अभी देखते होंगे कि YouTube पे आता है standard मतलब कि stand करके comedy करते हैं stand करके सायरी बोलते हैं वो सब वीडियो पे लाक में millions में भी चले जाते हैं तो अगर आप channel बनाना चाहते हैं और आपको सायरी में जाता knowledge है खुद से लिखना नहीं है Google से आप search कर सकते हैं और अच्छे से सायरी प्रिजेंट कर सकते हैं बोल कर रिकॉर्ड करिके अच्छे माइक से background में music लगाकर अब अच्छे से channel बनाकर आप जो इस बना सकते हैं यह channel अभी बहु बहुत ज्यादा चल रहा है आप YouTube open करते होंगे तो देखते होंगे कि Pakistan का कोई जो है वो अपने कोई वीडियो पर इंडिया का कोई वीडियो पर reaction देता है या इंडिया के कोई film आता है song आता है तो दूसरे country का US का चाइना का वहां का लोग जो इस रियक्ट करता है करेंगे तो वह कम चलेगा पर वो लोग करते हैं तो इंडिया में बहुत चलता है क्योंकि यहां पर का population ज्यादा है पर अभी ट्राइब कर सकते हैं आप अगर आप चाहते हैं के 2020 में कुछ करें और यह बहुत इजी है कोई भी movie आप चला दो कोई भी आप song चला दो और उस आप agriculture पर चैनल बना कर कोई भी machine के बारे में बता सकते हैं आपको पता हुए कि गाओं में एक कोई machine आ जाता है जिसके बारे में ज्यादा लोगों को knowledge नहीं होता है तो लोग देखने के लिए आ जाते हैं कि भाई यह चीज का कैसे machine काम करता है तो अगर आप एक चैनल बना चाहिए कितने खाद पढ़ते हैं यह सब भी चैनल बना सकते हैं कि अभी क्या जवाना है ना कि हर एक किसान के पास भी mobile phone है और वो लोगों के पास जाकर पूछीने से अच्छा वो गूगल पर सर्च करते हैं यह यूट्यूब ऑपन करते हैं माइक ऑपन करते हैं और उसमे अच्छे खासे यूट्यूब पर चला सकते हैं दोस्तों यहां पर मैं 16 नमबर का बात करो तो वह आ जाता है हों इंटीर डिजाइन और होम डिकोर का आईडियास जब भी कोई नया नया घड़ बनाता है नया नया रूम बनाता है तो वह यूट्यूब पर जरूर सर्च करत करें ना है ताकि मैं कैमरा का सामने वीडियो बनाओ तो कलर ज्यादा डिफलेक्ट ना करें कोई हलका सा कलर चाहिए था कौन से समान कहां पर रखने है यह जितने भी पीछे मेंने लगा रखने है उसको कैसे टांगने हैं कैसे लगाने हैं तो इस सब मैंने जो है कौन सा पेंट कहां पर नहीं होना चाहिए फिर कैसे फ्लोर रहना चाहिए कैसे बैग्राउंड रहना चाहिए कौन सा समान कहां पर लगाना चाहिए तो आप इसली इस पर भी एक चैनल बना सकते हैं और अच्छे खासे इसके द्वारा भी आप ऐसे कमा सकते हैं 20 नमबर जो है वो बहुत बेस्ट है इसमें आप अपने बिजनेस के बारे में लोगों को बता सकते हैं हर लोग जो है कोई न कोई काम करता है पेट पालने के लिए यानि कि कोई न कोई आप एक बिजनेस जरूर करते होंगे घर का काम करते होंगे तो वो भी एक बिजनेस ही है अगर आपका कोई shop है, कोई दुकान है, वो भी एक business यह है, तो आप अपने business के बारे में लोगों को बता सकते हैं, मान लिजे कि आपके पास एक किराना store है, general store है, उसमें आप सामान खड़ीते हैं, तो आप वीडियो बना सकते हैं, कि आप जो सामान खड़ीते हैं, वो कहां स फैदा होगा तो अपने बिजनेस का बारे में भी न लोगों को बता सकते हैं यूटूब चैनल पर जो भी बिजनेस करते हैं ऐसा नहीं जेनरल स्टोर का ही जो भी गैराज है तो गैराज के बारे में बता सकते हैं कि ये बाइक का पार्ट इतने में मिलता है इतना चार्ज ले से पर आराम से आप विडियो बना सकते हैं दोस्तों 18 नहीं को कहानी का चैनल अभी यूटूब्ब संटे बहुत डोड़ा है यसी कि मैंने आपको बता है साई वाला उसी में होता है क्या कि स्टोरी क्या है अगर आपका कोई लव स्टोरी ए अगर आपको खुश्च्री लगता है को से बना लीजिये लव डिश्टौरी बना सकते हैं और उसको बेगणा मुझसों में अच्छे स से एक्स्प्लेन करके आप वीडियोज को जो बना कर आप यूटूब पे अपलोड कर सकते हैं बहुत चलता है ऐसे चैनल और आप इजली जो है चला सकते हैं और इससे भी अच्छे पैसे कमा सकते हैं 19 नमबर का बात करो तो वह आ जाता है मूवी रिव्यू चैनल जब भी कोई नया मूवी आता है उसके दो दिन बाद आप सर्च किजिएगा या उसी दिन सर्च किजिएगा कि मूवी का नाम डालकर रिव्यू बहुत सारे आ जाएंगे अब मूवी रिव्यू में क्या होता है कि माली जी कोई फिल्म आया जैसे कि अभी दबंग 3 आया दबंग 3 मूवी आया आप जाकर देख लो देखकर आने के बाद जो है उसका आप एक्स्प्लेइन कर सकते हो रिव्यू कर सकते हो आपको कैसा फिल्म लगा फिल्म का कैसा लगा इसक्रिप्ट कैसा था फिल्म का आप चैनल बना सकते हैं और अच्छे पैसे कमा सकते हैं यूटूब पे बहुत ऐसे मोवी रिवी चैनल है इसमें ज्यादा कोई भी इन्वेस्ट करने का भी आपको जरूरत नहीं पड़ेगा एक कैमरा मोवाई से भी आप सूट कर सकते हैं और अच्छे से सूट कर लिजिए धीले दीले इंप्यूर्मेंट करना चाहें तो आप इजली कर सकते हैं उसके बाद दोस्तों यहाँ पर 20 लंबर जैसे बहुत पहले की बहुत कम सकते हैं और एसा तो यह सब भी चैनल आप इजली बना सकते हैं और यूटूब चैनल चला सकते हैं यह टॉपिक में से आपको जो भी टॉपिक आपको लगता है कि मैं कर सकता हूँ उस टॉपिक पर आप काम करना स्टार्ट कर दो आपको अच्छे फायदे होंगे तो दोस्तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएगा और आप लोग से request है कि वीडियो को लाइक कर देए आप लोग 20 लाइक कंपनिर करके और नीचे कमेंट करके बताए वीडियो कैसा लगा नेक्स्ट किस टॉफिक पीडिए चाहते हैं वह भी आप बता देजी गा अब आप बौलोंगे कॉमेंट में इस टॉपिक में मुझे वीडियो चाहिए उस टॉपिक में मैं अब वीडिएओ बनाऊंगा सो आकर नीचे कॉमेंट कीजी ये वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो कैसा लगा कॉमेंट करके जरूर बताईएगा मिलते हैं इक और नेक्स वीडियो के साथ तब तक लिए ख्याल लेखिए अपना गुडबाई टेक केर